कल तीन दिसंबर को पाँच राज्यों के चुनाव की गिनती होनी है। हालांकि एग्जिट पोल के हिसाब से सभी राज्यों में कांग्रेस की बढ़त दिख रही है, कांग्रेस खुश भी है, लेकिन सबसे बिहार के लिए एक बड़ी बात है कि मध्य प्रदेश में जेडीयू ने आठ से दस कैंडिडेट उतारे हैं और जेडीयू को भी उम्मीद है कि वहाँ कुछ सीटें आएगी। हमारे साथ ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के मेंबर और वर्तमान में बिहार बिहार के प्रदेश कांग्रेस के उपाध्यक्ष निर्मल वर्मा जी हैं। निर्मल जी, आप मध्य प्रदेश के चुनाव में आप रहे हैं, सभी जगह कैंप किए हैं, क्या लग रहा है वहाँ की स्थिति क्या होगी?
सब जगह हम लोगों की सरकार बन रही है। जनता मोदी सरकार की नीतियों, चाल चरित्र से इतना नाखुश है कि उसको चाहिए एक विकास वाली सरकार, एक मोहब्बत वाली सरकार। यहाँ नफरत वाल, नफरत तो किसी को पसंद नहीं है ना, तो ये नफरत वाले लोगों को जड़ से उखाड़ने का जनता ने मन बना लिया है। मैं जो अपने तरफ से देख रहा हूँ, और उसी का रिजल्ट ये है कि हर राज्य में हम लोगों की सरकार बनने जा रही है।
आप मध्य प्रदेश में कितने दिनों तक रहे
सात दिन तक रहे हैं जी।
थे? जेडीयू ने भी आठ से दस कैंडिडेट उतारे हैं, जेडीयू का वहाँ कैंडिडेट क्या स्थिति हो, हो रहेगी?
जी। नहीं, अब जेडीयू के कैंडिडेट का तो अभी हम लोग कुछ नहीं कह सकते हैं, वो रिजल्ट बताएगा चुनाव का। लेकिन लोकतंत्र है, सबको चुनाव लड़ने का अधिकार है, सबका कैडर होता है, सबके कुछ नेता लोग होते हैं, तो उसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है। चुनाव लड़ना ही चाहिए। अगर चुनाव हम लोगों का, जहाँ तक आप जो आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है, वो हम लोगों के इंडिया गठबंधन की बात आप के विचार से आप कह रहे हैं, वो हम लोगों का ये है कि इंडिया गठबंधन लोकसभा चुनाव के लिए है और जो राज्यों का चुनाव है उसमें सब पार्टी अपना अपना कैंडिडेट खड़ा करते हैं, उससे कोई नफ़ा नुकसान की बात हम लोगों को नहीं है। यहाँ पर सीधा सीधा कांग्रेस वर्सेस बीजेपी चुनाव हो रहा है और मैं तो कह रहा हूँ बीजेपी वर्सेस जनता चुनाव हो रहा है और जनता जीतेगी और जनता कांग्रेस पार्टी को अपना सही रिप्रेजेंटेटिव मानती है, कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी।
यानी आपका कहने का मतलब कि जेडीयू को एक भी सीट आने वाली नहीं है?
अब ये तो हम लोग नहीं बता सकते हैं जेडीयू को क्या सीट आएगी नहीं आएगी, उसके सीट आने नहीं आने से कोई मुद्दा नहीं है। मैं कहूँगा कि अगर जनता चाहेगी तो उनको भी कुछ सीट मिलेगा, लेकिन जो जिसके खिलाफ जनता का की मनोभावना है भाजपा का, वो भाजपा का बिल्कुल सुपड़ा साफ होने जा रहा है इन सभी राज्यों में।
नहीं, आप अनुभव के बताइए ना कि क्या अनुभव रहा कि वहाँ जेडीयू क्या स्थिति रहेगी। जैसे आप और बीजेपी के तो बता रहे हैं, तो जेडीयू की भी तो आप घूम रहे होंगे, देख रहे होंगे।
नहीं, ठीक है, जेडीयू के, के भी लोग लड़े हैं और हर आदमी अपना बेस्ट देता है, तो ठीक है, लड़े हैं। अब तो रिजल्ट तो जनता ही दे देगी, कल का ही जाएगा। हम लोग इस पर अब कोई अब ये हम लोग कैसे बताएंगे, तो इलेक्शन कमीशन बताएगा कि जमानत किसकी बचेगी और किसकी जाएगी।
जमानत बचाएंगे जेडीयू?
लेकिन ठीक है, लोकतंत्र है, सबको अधिकार है चुनाव लड़ने का, लोग लड़ रहे हैं, उसमें कोई नाराजगी की बात कांग्रेस पार्टी को नहीं है।
कहीं वोट कटवा तो साबित नहीं होगा।
ना ना, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, जहां पर सीधी लड़ाई है भाजपा और कांग्रेस में, वहां पर बाकी जो दल के लोग लड़ते हैं तो उससे बहुत कोई फर्क नहीं पड़ता है।
कुछ वोट काटते हैं तो कहीं आप ही का तो वोट नहीं काटते।
नहीं, हम लोग का कोई वोट नहीं, हम लोग के साथ जनता है तो फिर जनता जिसके साथ होता है उसका वोट कहाँ कोई काट पाता है। वो भी हो सकता है भाजपा का ही वोट काट रहे होंगे।
तो ये निर्मल वर्मा जी हैं जो मध्य प्रदेश में सात दिनों तक कैंप किए और इन्होंने बताया कि जेडीयू का वहाँ कोई नामो निशान नहीं है, वहाँ सीधी लड़ाई बीजेपी और कांग्रेस के बीच थी। हालांकि खुलकर इन्होंने नहीं बताया, लेकिन यह इन्होंने साफ कर दिया कि जेडीयू की एक भी सीट वहाँ आने वाली नहीं है। वहाँ सीधी लड़ाई बीजेपी के वर्सेज कांग्रेस रही है और कांग्रेस की सरकार वहाँ बनेगी। सहयोगी पंकज के साथ परमानंद सिंह, पटना।